एक दो एक दो एक दो ये जो मिलेक्टरी के जवान चलते हैं एक दो एक दो फिर जब पुलियां आती है न ओर्डर मिलता है ताल तोड़ो क्यों पुल तूट सकता है वीग हो सकता है कमजोर हो सकता है क्यों एक साथ जब उनके पाओं जाते हैं ताल को बेताल किया जाता है आप सोचो ताल में कितनी शक्ति है हमारा स्वास भी एक ताल बद्ध चल रहा है लेकिन कभी वो स्वास की जो गती है कभी बी संगुल कभी पच्ची संगुल कभी अठारा कभी पंदरा कभी बारा कभी आठ घड़ी सामने रखो पांच मिनट में आपने कितने सांस लिए गिनो दस मिनट के बाद फिर गिनो आपको फरक लगे कि उस समय अगर पचास लिए तो बाद में 55 हो गए 60 हो गए 65 हो गए यह कम हो गए बिमारी का कारण क्या है दातों का काम आतों को देना भोजन करो एक को और को कम से कम 32 बार चबाओ भोजन करो एसे कि भोजन का रस बन जा एकदम पानी पानी को तो खाओ अन को पियो यह लिलाशा बापू कहा करते थे लेकिन हम लोग फास्ट फूट फटा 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 फट तू जान दूजो आवे तू जान दूजो आवे खाना खराब किया सत्या नास ओ बाबजी काई करूँ पेट में गोड़ो चल रहे हो उपर नीचे हो रहे हो कई घूस गयो मेरे अंदर अरे किसी ने कुछ नहीं किया बोले मेरी जो देरानी है न सामने रहती उसने कुछ टोटका किया मेरे उपर अरे जिन्दे तेरा कुछ नी बिगार सकते मरे हुए क्या बिगारेंगे कुछ नी बिगार सकते भगवान का नाम जिसके मुख में है और जिसने दिक्षा लिया है और जो भगवान का भजन करता है उसको ये कोई प्रभाव नहीं कर सकता है राम नाम पर भगवान के नाम पर अडुड विश्वास राम नाम मानी दीप धरूं ज्यों देहरी द्वार तुलसी भीतर बाहरों ज्यो चाहत उजिया ठीक है नाम की शक्ति को ध्यान की ताकत को हम लोग भूल गए नाम-चिंता・मणन राम नाम आवशद्ध यह सब संतोने का हम लोग मानते ही नहीं हमारे देश की विद्ध्या जब विदेश का कोई विद्वान कहता है इंगलिश में तब तो हम लोग करते और जब हमारे गुरुजी प्राणाय हम कराते हाँ जी ठीक है ठीक है ये तो हमने देखा और फिर तीन तीन हजार रुपया की फीस दे के सब्ताइक कोर्स करते जैराम जी की बोलना पड़ेगा समझने वाले समझ रहें अरे वो तो सालों पहले आपको सिखा रहे है कि कैसे पदमासन लगाओ कैसे वजरासन लगाओ भोजन नहीं पस्ता तो वजरासन में बैठो और वायू सबंदी रोग हैं वायू मुद्रा करो दूसरी अंगुली को अंगुठे के नीचे रखो तीन अंगुलियां सिधी रखो वायू की तमाम तकलिफे मिटेगी यह आंखें ठीक काम करनी देए यह दूसरा बना गया अच्छा दिखता नहीं यह प्राण मुद्रा आखरी दो अंगुलियों को अंगुठे के साथ मिलाओ दो अंगुलियां सिधी रखो आंखों की तमाम तकलिफे मिटेगी अब बले पेट साफ नहीं आता सुबे सुबे पांच मिट डारी दबाओ अभी मत दबाना पेट साफ हो जाता है यह चूरण वो चूरण यह लेने की जरुवती नहीं है एक रुपय का खर्चनी एक पैसा नया नहीं लगना एकदम सरल करते नहीं जहां पूरे विश्व के लोग भारतिय अध्यात्म पे और भारतिय योग विद्या पे दिवाने बने हुए हैं उसी के प्रती हम लोग उपेक्षा किये हुए हैं अपसोस तो यह चोहत्तर प्रकार की चिकित्सा पद्धतियां हैं नो साइड इफेक्ट हम लोग ऐलोपेथी की शरण जा रहे हैं उसमें पांच हजार दवाईयां मार्केट में वो मिल रहे हैं जिनका लाइसंसी नहीं मेरा दॉंड में प्रवचन हुआ महराष्ट में पूना से आगे पड़ता दॉंड वह अहमद नगर की एक फेमेली आई और माता पिता अपनी शादी शुदा एक लड़की को लेकि आए वो बोले आखों से नहीं देखती मैंने का क्यों दो बच्चे हैं बोले इसको शरीर में खुजली हो गई डाक्टर के पास गई डॉक्टर ने उसको गोली लिखके दी वो दो गोली खाई शरीर में इतनी गर्मी बढ़ गई यह अंधी हो गई हलदी कैसे डालती होगी सबज कि अग्टें कुस नहीं कर सकते हैक अब खुजली हो रही है तो भी अलोपेदी की शरण सिर्थ ब्हुर आए तब भी अलोपेदी की शरण नीद नहीं आ रहा है तब भी अलोपेदी दवाई यह शरीर है कि कि प्रयोक्षाला जरह सी नीम की पत्यां उबालो उससे सरान करो तुलसी के पत्तों को रोज खाओ कैंसर कभी होने की संभावना ही नहीं है करते नहीं ये जो मुली है लिवर की बिमारिया होने ही नहीं देती लिवर ठीक हो जाता मुली खाने से घृष कितना सराल है पता ही नहीं किसी को भी लिवर की खराभी है मुली रोज खाओ मोले सवामी जी खावें तो रोज लेकिन ढकार बहुत गंदी आती तो ढकार गंदी आती उसी के कारण नहीं कहते तो मूली खाने के बाद थोड़ा सा गुड़खा लो गुड़खी डली खालो डकारा ना बन इतने सरल प्रयोग है हमारे पास करते नहीं अंग्रे जी दवा खाएंगे दिमाग को ठीक करने के लिए दवा लो तो पेट खराब हो जाएगा पेट ठीक करने के लिए दवा लो घुटने में दर्द शुरू हो जाएगा मेरे पास पुस्तक आई इतनी बड़ी हर बिमारी के दवा लिखी ये लो पेटी सामने उसके दो तीन दो तिन उसके साइड इफेक्ट लिखे एक तो है बिमारी दबना एक है जड़ से निकलना गंदगी पड़ी है चादर ढाग दो बड़िया लग रहा अरे अंदर तो बड़ा पड़ा प्राकर्तिक चिकित्सा चोहत्तर प्रकार की चिकित्सा पद्धतियां ऐसी है जो बिना दवाई के आपके शरीर को फिट रख सकती उसके उपर रिसर्च हो रहा है और करने की दूरत है और हम तो ऐसा विचार बना रहे हैं कि विश्व में एक ऐसा स्थान बनावें जहां यह चोहत्तर प्रकार की चिकित्सा पद्धतियां एक ही जगा पर उपलब्ध हो मंत्र चिकित्सा संगीत चिकित्सा एक्यू प्रेशर गव चिकित्सा एक डॉक्टर है गव चिकित्सा के उपर काम कर रहे हैं बोले दुनिया में कहीं जो बिमारी ठीक नहीं हुई वो बिमारी मैं ठीक करता हूं गव चिकित्सा से गव मुत्र से और ये गव घनवती से लेकिन जब इसको पेटेंट अमेरिका करा लेगा और फिर 200 रुपे में 500 रुपे में आपको इतनी सी डबी बढ़िया पेकिंग में मार्केट में मिलेगी तब आप लोग कहोगे यह तो बहुत अच्छी है और इदर आश्रम का गोवर्क 25 रुपे वाला फलतू लग रहा है आ वही जो वैदराज हल्दी और नमक और सेंधाव और हरडे देता था अख़बार की पुडिया में तो बोले यह तो कोई पांच रुपे की तो कोई दवाई होती होगे फिर अच्छे टेबलेट में वो 50 रुपया खरज के दो गोली लेके आएंगे इसलिए ओम जब आप ओम कहते होना नाभीपिय उसका अशर होता है जब राम कहते हो तब रधव्य पीस कांधूलagainहोता है सत्संग में आने से पहले आप सबका जैकप होना चाहिए कितना हाई भी पी है, कितना लो भी पी है, श्वेत करण कितने, रक्त करण कटने, टेंशन, डिप्रेशन, टनाव, चिंता, और जब सत्संग दो घंटे ध्यान भजन करके, प्रानायम करके, जब आप वापस जाओ, उस समय फिर एक रिपोर्ट निकालना, फिर उन दोनों की तुलना आप करके आप देखो, क्या फायदा हुआ है, विश्वास नहीं हो, तो ऐस करके देखो भले, जिसको शंका हो,